तस्वीरों में जिस शक्स को आप देख रहे हैं ये दरसल अब डॉक्टर सहब बनने वाले हैं जी हाँ कौन है ये शक्स क्या नाम है इनका और कहा के रहने वाले हैं ये सब आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ कि मेरा नाम है युक्तम रिगवानी और आप इस समय इंसाइट भारत टीवी देखना शुरू कर चुके हैं दरसल ये जो वीडियो आपकी स्क्रीन पर चल रहा है ये यूपी के बदाई उजले के कच्छला घाट की मागंगा आरती का है लेकिन इस वीडियो को तब सभी का आकर्शन का केंद्र बन गया जब पता चला कि मागंगा की आरती कर रहे शक्स पर वाकई में मागंगा की कृपा बरस चुकी है जी हाँ जिस शक्स को आप देख रहे हैं ये हैं विबू उपाध्याय कहा जाता है कि यदी आपकी जीवन शैली संसकारित और अनुशासित हो तब तो सफलता यकीनन आपके कदम चूंगती है और बदायू के कच्छला के गंगा मा की आरती करने वाले विबू उपाध्याय ने नीट की परिशा पास कर सफलता की ऐसी ही प्रेरक इबादत लिख डाली है जिसके लिए मुख्यमंत्री योगी आदितनाद ने खुद विबू को बधाई भी दी आपको बता दूँ कि विबू ने 720 अंकों में से 622 अंक प्राप्त की है विबू ने नीट में ओल इंडिया रैंक 17,324 हासल की है विबू कच्छला के ही रहने वाले नीरश शर्मा के बेटे हैं विबू के पता नीरश शर्मा कच्छला गंगा आरती समिती के सदस से और साथ ही प्राइविट पच्छू डॉक्टर भी हैं विबू के पता शर्मा जी बताते हैं कि विबू ने पहले ही अटेम्ट में नीट क्लियर कर लिया 2019 से ही उन्होंने गंगा मा की यारती करना शुरू कर दी थी विबू 2019 में नौवी कच्छा में थे और उसी दुरान डॉक्टर बनने का सपना मन में संजो चुके थे अपनी नर्सरी से कच्छा दो तक की पढ़ाई कच्छा के ही एक ग्रीन फील्ड स्कूल से करने के बाद कच्छा 3 से लेकर इंटरमीडियेट तक का सफर राधा क्रिश्न पबलिक स्कूल मुझरिया रोट से तैक किया बताती चलूं कि वर्श 2020 में हाई स्कूल और 2022 में इंटरमीडियेट की परिक्षा पास कर ली थी इसके बाद करीब 10 महीने विबू ने कोटा में रहकर कोचिंग के माध्यम से भी तैयारी की विबू बताते हैं कि नीट के करीब आने पर सुबह 6 बज़े उटकर उन्होंने राध 12 बज़े तक जी तोड मेहनत की जिसका परिणाम आज आप सब के सामने है विबू ने अपनी इस काम्याबी को गंगामा का शिर्वात बताया और साथ ही इस काम्याबी का श्रे अपने पूरे परिवार को दिया रिजल गोशित होने के बाद विबू के घर के बार मिठाई बधाई देने वालों का ताता लगा पड़ा माहौल वाले भी गदगद हो उठे और सोशल मीडिया पर तो विबू की चर्चाएं जारी हैं इसी के साथ मुख्यमंतरी योगी आदितनात ने भी विबू को उनकी सफलता की बधाई ट्वीट के माध्यम से दी मुख्यमंत्री योगी आदिदनात ने अपने ट्वीब में लिखा कि ये प्रेरक उपलब्धी संसकारित और अनुशासित जीवन शैली की प्रतिफल है इसके साथ की विभु को उज्वल भविश्य के लिए शुपकामनाय दी और साथ ही लिखा कि मागंगा का आर्शिवाद सदा उन पर बना रहे आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं हमारे वीडियो को अन तक देखने के लिए आपका शुक्रिया बने रहे इंसाइट भारत टीवी के साथ